हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का इस नए वीडियो में स्वागत है। आज के हम अपने इस नए वीडियो में एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं और टॉपिक का नाम है accounting ratios and analysis, right. तो ये आपका ट्वेल्थ में भी है, आपका कॉलेज में भी है, तो लगभग आपको सभी जगह ये टॉपिक पढ़ना होता है अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं तो। इवन कई बार ये बीबीए में भी आ जाता है मैनेजमेंट ACCOUNTING के नाम पे, राइट। तो कहने का मतलब ये टॉपिक इतना ज़रूरी होगा तभी हमें दिया गया है। तो सबसे पहले हमें क्या करेंगे, हमारा जो पहला क्लास स्टार्ट होगा यानी जो भी हम पढ़ने वाले हैं, इसमें हम सबसे पहले बेसिक मीनिंग समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। थोड़ा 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 करके समझेंगे, ज़्यादा बेटर होगा, एक साथ पूरा मगअप करने की कोशिश नहीं करेंगे, राइट। और मगअप तो हमें करना भी नहीं, हमें चीज़ों को क्या है समझना है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मतलब क्या होता है accounting ratio का। तो accounting ratio का मतलब स्टार्ट करने से पहले मैं तुम लोग को थोड़ा सा रेशियो के बारे में नॉर्मल, एक नॉर्मल जानकारी देने की कोशिश करता हूँ, ठीक है, जिससे एक आइडिया लगे कि हम ये कर क्यों रहे हैं। जैसे अगर पता होगा कि हमारे स्कूल में रिजल्ट्स बनते हैं, तो हमारे स्कूल में जब रिजल्ट्स बनते हैं तो अगर ऐसा बोला जाता है कि एक स्टूडेंट के 600 मार्क्स हैं, राइट, और ऐसा बोला जाए एक स्टूडेंट के 650 मार्क्स हैं, राइट, एक स्टूडेंट के 630 मार्क्स हैं, तो हमें क्लियर आइडिया नहीं लग पाता कि ये सिचुएशन क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। हाँ, ये आइडिया लगा सकते हैं कि भाई इसके हाईएस्ट दिख रहे हैं, लेकिन अगर पूरी सच्चाई बताई जाए, जैसे बोल दिया जाए भाई इसके तो 900 में से हैं, इसके तो 650 में से ही हैं, राइट, और इसके 700 में से हैं, तो एक आइडिया हम लगाएंगे, हाँ अच्छा ये मैटर है, इसका मतलब तो भाई उस हिसाब से तो ये 650 वाला कम हो गया, राइट। तो कहने का मतलब क्या है कि जब तक हम कंपेयर नहीं करते हैं दो डेटास को, तब तक हमें क्लियर आइडिया नहीं मिलता है, राइट। जब तक दो डेटास को, मैंने क्या बोला कि जब तक दो डेटास को हम कंपेयर नहीं करते, मतलब ये हुआ कि अगर मैंने सिर्फ 600 बोला था, सिर्फ 650 बोला था, सिर्फ 630 बोला था, तो तुम्हें क्या लगा कि 650 तो सबसे ज्यादा दिख रहा है, मतलब सबसे अच्छा यही होगा। लेकिन जब मैंने बोला कि नहीं, ये 650 में से 600 है, ये 900 में से 650 है, ये 700 में से 630 है, तो अब तुम्हें ये सबसे अच्छा लगने लगा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि रेशियो भी हमें यही बोलता है कि अले-, अकेले डेटास की कोई वैल्यू नहीं है। अकेले डेटास की वैल्यू नहीं है मतलब क्या है कि जो भी अकेले नंबर्स होते हैं ना, वो बेचारे अकेले रहते हैं, उनको समझ में नहीं आता कि वो है क्या। लेकिन जब हम उनको किसी के साथ कंपेयर करते हैं, उनको हम जब किसी के साथ रख के देखते हैं कि अच्छा ये ऐसा है, तो वहां पे डेटास की वैल्यू बन जाती है, राइट। और इसी वजह से हम इसको क्या बोलते हैं, ये सारी चीजों को हम क्या बोलते हैं, रेशियोज बोलते हैं। हम क्या बोलते हैं, रेशियोज बोलते हैं। और इसी वजह से हमारे स्कूलों में हमें परसेंटेज दिया जाता है। हमें क्या दिया जाता है स्कूलों में, परसेंटेज, क्योंकि परसेंटेज से एक क्लियर कट आइडिया लग जाता है। जैसे अगर मैं ये कहता हूँ कि इस स्टूडेंट के जो है वो 80% है, एक रैंडमली दे रहा हूँ, कंपेयर करने वो कैल-, कैल्सी में कैलकुलेट करने मत बैठ जाना, ठीक है। ये 80% है इसके, और इसके 85% है, और ये जो थर्ड वाला स्टूडेंट था इसके 70% है। तो यहाँ पे हम क्लियरली बोल सकते हैं कि 85% वाला क्या अच्छा है। परसेंटेज का मतलब ये हुआ कि तुमने किसी डेटा के साथ कंपेयर किया होगा, बाद में इसको ये वैल्यू दिया है, राइट। तो यही हो गया हमारा रेशियो।
बात समझ में? ये है नॉर्मल मतलब कि जब रेशियो हमारे पास आ जाता है तो हमारे पास जो मुश्किल से मुश्किल डेटाएं होती हैं वो बहुत आसान हो जाती है समझने में, उनको ईजी हो जाता है। यानी जिसको हम बोलते हैं फिगर्स, नॉर्मली जो हमारे पास फिगर्स हैं उनके खुद की अपनी वैल्यू नहीं है। उसी तरह से हमारे अकाउंट में होता है, हमारे अकाउंट में हमारे पास प्रॉफिट एंड लॉस है, ट्रेडिंग अकाउंट है, बैलेंस शीट होता है, राइट। ये अलग अलग टाइप्स के हमारे पास अकाउंट्स होते हैं। तो इन अकाउंट्स में जितने भी टाइप्स के डेटाज होते हैं, जितनी भी चीजें होती हैं, अगर मैं इनका सिंगल स्टडी करूं, अगर सिर्फ उनको ही लेके चलूंगा तो एक प्रॉपर आइडिया नहीं लग पाएगा कि क्या बिजनेस में मेरे हो रहा है, क्या सिचुएशन चल रही है। लेकिन अगर मैं उन डेटास की किसी और डेटा के साथ कंपेयर करता हूं, किसी और डेटा के साथ मैं स्टडी करता हूं, तो मुझे एक प्रॉपर आइडिया लगेगा कि बिजनेस में क्या चल रहा है, क्या माहौल है। बात समझ में आया? तो इसी वजह से हम लोग क्या करते हैं, अकाउंटिंग रेशियोज पढ़ते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, सबसे मत-, पहले मतलब समझते हैं कि what is the meaning of accounting ratio. तो accounting ratio का सबसे पहले मीनिंग समझते हैं। तो यहाँ पे मैंने डेफिनेशन लिखा हुआ है बेसिकली कि क्या होता है accounting ratio का डेफिनेशन। तो यहाँ पे देखो, the relationship between two accounting figures, right. वैसे बेसिकली मैंने एक, अ, कहते हैं ना रफ आइडिया तो दे ही दिया था एग्जांपल के तौर पे। तो अभी यहाँ पे जो प्रॉपर डेफिनेशन दिया गया है वो डेफिनेशन देखते हैं। डेफिनेशन में क्या बोला गया है कि the relationship between two accounting figures. Basically accounting ratio is a one type of relationship. कैसा रिलेशनशिप है? Between two accounting figures, right? We have to remember this one that it is a relationship between two accounting figures expressed mathematically, right? ये कैसे है? मैथमेटिकली एक्सप्रेस किया। मैथमेटिकली का मतलब नंबर्स में, okay, is known as a financial ratio. और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? फाइनेंशियल रेशियो या accounting ratio बोलते हैं। अब बात को समझो, अब ये accounting ratio से होता क्या है? बेसिकली जो रेशियोज होते हैं ना, that help us to summarize the large quantities of financial data and to make qualitative judgment about the firm's financial performance, right? It means कि जो भी हमारे पास डेटाज होते हैं, अगर वो उस डेटाज को मैं सिंगल हैंडली पढ़ने की कोशिश करता हूँ, समझने की कोशिश करता हूँ, तो it will be difficult for me to जज द बिजनेस, राइट? क्योंकि आसान नहीं, जैसे मैं बोलता हूँ बिजनेस की, अ, मान लो कि, अ, बिजनेस ने इस साल दस लाख रुपए कमाया, राइट? मैं ऐसा बोलता हूँ कि इस साल बिजनेस ने दस लाख रुपए कमाया, तो ये एक प्रॉपर आइडिया नहीं लगा। दस लाख तो बहुत लोगों को सुन के बहुत लगेगा, लेकिन अगर मैं बोल दूं कि जो बिजनेस है वो पाँच सौ करोड़ का टर्नओवर है साल का और दस लाख कमाया, तो क्या मतलब है? यानी मैंने क्या किया, कंपेयर कर दिया ना, पाँच सौ करोड़ का टर्नओवर बोल दिया मैंने, तो अब दो डेटाज आ गए कि नहीं? यानी कि जब तक मेरे पास दो डेटाज नहीं होंगे तब तक मैं नहीं समझ सकता हूँ proper way, I mean proper value क्या चल रही है। दैट्स वाई ये बोला गया है कि basically accounting ratio is is relationship between two accounting figures, और उसको हम कैसे एक्सप्रेस करते हैं? मैथमेटिकली। ओके, आई होप कि ये पॉइंट क्लियर है। और रेशियो करते क्यों है? जिससे हमारे पास जो भी लार्ज क्वांटिटीज के नंबर है ना, उनको हम क्वालिटेटिव में कन्वर्ट कर सके। क्वालिटेटिव का मतलब है कि एक डिसीजन लेने के लिए एक प्रॉपर वैल्यू में कन्वर्ट कर देना, राइट? तभी हम डिसीजंस ले पाते हैं, जजमेंट कर पाते हैं, राइट? सो आई होप कि accounting ratio का डेफिनेशन क्लियर हो गया होगा। देखो डेफिनेशन ऐसा नहीं है कि, अ, बिना बताए भी मैं आगे बढ़ सकता था, बट छोटी छोटी चीजें अभी देखो हमारा स्टार्ट है। जैसे कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं कि आप में से कुछ लोग ऐसे हो जिन्होंने कभी ये चैप्टर्स नहीं पढ़ा हो, कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं कि इसमें मास्टर हो ऑलरेडी, सिर्फ ऐसे ही आगे हो चेक करने के लिए। इट मे पॉसिबल कि अलग अलग सिचुएशन के लोग हों। तो मैं इसी वजह से जो भी मैं पढ़ाऊंगा वो एकदम जीरो से पढ़ाने की कोशिश करूंगा, ताकि अगर फर्स्ट टाइम हो तो भी आपको अच्छा लगे, और अगर आप हंड्रेड टाइम पढ़ रहे हो तो भी आपको ऐसा लगे वाह चलो ठीक है ये भी तो होता है, चलो इसको भी सुन लेते हैं, राइट। कहीं भी किसी को भी ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हाँ there is a something missing, okay, missing नहीं फील होना चाहिए, ओके। तो अभी आगे देखते हैं यहाँ पे, ये तो था हमारा डेफिनेशन, लेकिन अब बात करते हैं प्रेजेंटेशन ऑफ रेशियो, कि रेशियो को हम प्रेजेंटेशन कैसे करते हैं। तो रेशियो को हम अलग अलग टाइप से प्रेजेंट कर सकते हैं समझने के लिए, अलग अलग वे में। लोग अपने अपने ऊपर डिपेंड करता है, अपने ऊपर मतलब जैसे सिचुएशन होगी, जैसे डेटाज होगी, उसके अकॉर्डिंग हम रिप्रेजेंट करते हैं। जिसमें से पहला है हमारा कि in terms of proportion, right. पहला क्या है, इन टर्म्स ऑफ प्रपोर्शन, यानी कि हमारे पास जो भी डेटाज होंगे उसको हम कैसे प्रेजेंट कर सकते हैं, प्रपोर्शन। तो अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि सर ये प्रपोर्शन होता क्या है। तो प्रपोर्शन का मतलब ये होता है जब हम दो डेटाज को कुछ इस तरह से शो करते हैं, जैसे कि मान लो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है हंड्रेड, राइट, और मैंने यहाँ लिखा हुआ है वन फिफ्टी, तो यहाँ पे जीरो जीरो कैंसिल किया मैंने, अभी ये क्या टेन है और फिफ्टीन है, राइट, टेन है और फिफ्टीन है। मैं कट करता हूँ तो यहाँ पे क्या होगा टू बाय थ्री, यानी मैं बोल सकता हूँ टू टू थ्री, मतलब ये हुआ कि टू रेशियो थ्री है, राइट। तो ये क्या है, प्रपोर्शन है, ओके। यहाँ पे टू इस टू थ्री का मतलब ये हो गया, ये प्रपोर्शन में शो कर रहा हूँ, मतलब ये हुआ कि अगर मैंने कोई डेटा यहाँ पे लिया वन फिफ्टी, तो उसके अगेंस्ट में ये डेटा कितना है, हंड्रेड रुपीज का डेटा है, राइट। तो इस तरह से हम कंपेयर कर सकते हैं। अगर इसको देखो कन्वर्ट कर दिया ना, मतलब अगर ये तीन रुपए है तो इसके सामने यहाँ पे दो रुपए अवेलेबल है हमारे पास। तो जब हम डेटा को इस तरह से शो करते हैं तो उसको हम बोलते हैं in terms of proportion, right. यहाँ पे हम दो डेटा को कंपेयर करेंगे और इनको क्या करते हैं वो हम इस तरह से शो करते हैं, that will be known as a proportion. I hope कि ये पॉइंट आपको बहुत ही क्लियर हो गया, यानी डिनोमिनेटर और जो हमारा न्यूमरेटर होता है उसको हम डायरेक्टली शो कर देते हैं। Now the next one, the next one is in terms of percentage. तो परसेंटेज तो हमने बचपन से सीखते आ रहे हैं कि परसेंटेज का मतलब क्या होता है। जैसे अभी वही जो मैंने डेटा ऊपर लिया था, अगर मैं उसी के यहाँ पे लिखता हूँ कि हंड्रेड वन फिफ्टी इंटू हंड्रेड, अगर मैं इस तरह से डेटा करता हूँ, यानी जब मैं किसी भी डेटा को हंड्रेड में कन्वर्ट कर देता हूँ, यानी परसेंटेज में, हंड्रेड का मतलब क्या होता है, जो हंड्रेड शेयर है इसका मतलब होता है परसेंटेज। जब मैं किसी डेटा को परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लीकेशन कर देता हूँ, जो भी मेरे पास डेटाज हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, परसेंटेज बोलेंगे। परसेंटेज से क्या होता है कि एक आइडिया लग जाता है कि हाँ ये कितना वैल्यू है। जैसे कि अगर मैं इसकी कैलकुलेशन करता हूँ तो यहाँ पे कैलकुलेशन का मतलब आ जाएगा sixty six point six seven के आसपास परसेंटेज आएगा, राइट। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मान लो ये पंद्रह लाख रुपए है तो उसका sixty six point six seven जो होगा वो ये होगा, राइट। अगर ये सौ रुपए है तो ये sixty six point six seven होगा। इससे क्या होता है, जजमेंट करने में हमें क्या हो जाती है, आसानी हो जाती है, राइट। तो आई होप कि ये दोनों चीजें क्लियर हो गई हैं। पहला क्या है प्रपोर्शन, दूसरा क्या है परसेंटेज। अब बढ़ते हैं तीसरी तरफ। तीसरा क्या है, इन टर्म्स ऑफ टाइम।
कुछ डेटाज हमारे पास ऐसे होते हैं जहां पे उनको हमें टाइम्स में शो करना होता है। टाइम्स में शो करने का मतलब ये हुआ कि हमें ये पता चलता है कि कुछ चीजें जो है ना वो कितने समय में खत्म हो रही हैं, कितने समय में आ रही हैं, राइट। बिजनेस में कुछ चीजों को टाइम पर भी डिपेंड करता है। जैसे मैं बात करूँ स्टॉक की, तो स्टॉक का फट-, फटाफट खत्म होना, जल्दी जल्दी खत्म होना, ये अच्छी बात है कि इससे पता चलता है कि जो बिजनेस की वो सेल इंक्रीज हो रही है, राइट। तो कुछ चीजें होती हैं जहां पे हमें टाइम्स का यूज करना पड़ता है। तो टाइम्स का हम यूज कैसे करते हैं, जो भी हमारे पास ऊपर वैल्यू होगी सेम वही करना होता है। जैसे कि यहाँ पे अभी मान लेता हूँ 150 है और यहाँ पे 100 है, राइट। अब इसको मैं सॉल्व करता हूँ तो ये आ जाएगा 1.5। तो यहाँ पे मैं शो करता हूँ टाइम्स। इसका मतलब ये हुआ कि जो भी हमारा यहाँ पे न्यूमरेटर में था वो, सॉरी सॉरी जो भी हमारा डिनोमिनेटर में था वो न्यूमरेटर के कंपेयर में क्या है, 100 है, और ये वाला उसके कंपेयर में 1.5 टाइम्स ज्यादा फास्ट घूम रहा है, राइट। इसका मतलब ये हुआ। तो इसी वजह से हम कुछ चीजों को क्या करते हैं, हम टर्म्स ऑफ टाइम में भी पढ़ते हैं, राइट। तो तीन तरह के हो गए, एक हो गया प्रपोर्शन हो गया, एक हो गया परसेंटेज हो गया, और एक हो गया टाइम्स हो गया। जब हम लोग प्रॉपरली स्टार्ट करेंगे, फॉर्मूलाज वाइज देखेंगे, तो वहां पे आ-, पता चलेगा कि कौन-कौन से फॉर्मूला हमें कौन-कौन सी चीजों में हम क्या देखते हैं, परसेंटेज देखते हैं, कौन-कौन सी चीजों में हम प्रपोर्शन देखते हैं, कौन-कौन सी चीजों में टाइम्स देखते हैं। लेकिन यहाँ पे हमें एक आइडिया होना जरूरी है ताकि वहां पे कोई कंफ्यूजन ना रहे कि सर यहाँ पे ऐसा क्यों हो रहा है। अब ये लास्ट के हैं दो हमारा, in terms of fraction and in terms of days and weeks and months, right. कुछ चीजें ऐसी होती है जहां पे टर्म्स ऑफ फ्रैक्शन में हम यूज करते हैं। फ्रैक्शन का मतलब कैसा होता है, फ्रैक्शन का मतलब हो गया जैसे टू बाई फाइव, राइट। फ्रैक्शन का मतलब क्या हो गया, टू बाई फाइव, यानी कभी-कभी हम ऐसे, अ, डेटाज भी शो करते हैं कि भाई टू बाई फाइव है, ओके। तो जब हम ऐसे में डेटा सोर्स करेंगे तो वहां पे यूज करते हैं हम लोग फ्रैक्शन, राइट। और एक होता है हमारा in terms of days, weeks and months, right. कुछ डेटाज ऐसे होते हैं कंपनी में जहां पे हमें डेज, वीक्स और मंथ्स का यूज करना पड़ता है, राइट। जैसे कि हमारा डेटर्स हो गया, क्रेडिटर्स हो गया, इन लोगों से पैसे हमें कितने जल्दी मिलते हैं, कितने दिन में मिलते हैं, कितने वीक में मिलते हैं, कितने मंथ्स में मिलते हैं, राइट। क्रेडिटर्स को हम कितने डेज में पैसे पे रहे, पे कर रहे हैं। तो ऐसे कुछ डेटाज होते हैं जिनका हमें डेज, वीक या मंथ में जानना जरूरी होता है ताकि सामने वाले को हम बता सके इतने दिन में पैसे मिल जाएंगे तो हम आपको पे कर देंगे। बट समझ में आया, और सामने वाला भी चेक कर सकता है। तो इस तरह से टोटल डेटाज हम 5 वे में प्रेजेंट कर सकते हैं। तो पहला क्या है हमारा, पहला है प्रपोर्शन, ठीक है। अगर लिखना चाहो तो शॉर्ट में लिख देना। पहला क्या है, प्रपोर्शन। दूसरा क्या है, परसेंटेज, ठीक है, परसेंटेज, ओके। तीसरा क्या है, टाइम्स, और चौथा है फ्रैक्शन, और पांचवा यहाँ पे डेज, वीक और या तो मंथ्स, राइट। यानी इतने तरह से हम किसी भी डेटा को रिप्रेजेंट कर सकते हैं कब? जब हम accounting ratio पढ़ रहे हों, ठीक है। डिपेंड करता है कि हमारा कौन सा डेटा है, उसके अकॉर्डिंग हम इन पांच तरीकों में से किसी भी एक तरीके में प्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप कि ये आपको इतना बेसिक क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं, चलिए देखते हैं कि हमारे पास कौन-कौन से तरह के रेशियोज हैं पढ़ना है जिसको। तो हमारा अगला टॉपिक classification of ratios. तो यहाँ पे classification of ratio पे मैंने नहीं लिखा है कि कौन-कौन से रेशियो हैं, क्योंकि वो मैं अभी आपको एक एक करके लिख के बताऊंगा, राइट। तो यहाँ पे मैं हेडिंग देता हूँ classification of ratio. हेडिंग क्या देता हूँ मैं यहाँ पे, क्लासिफिकेशन। एक पूरा चार्ट में मैं आपको बता देता हूं कि कौन-कौन से रेशियो हैं जो हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो classification of ratio, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो सबसे इसका स्क्रीनशॉट लेना आसान हो जाए, दैट्स वाई मैंने एक ही जगह बता दिया। सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं profitability ratio. कौन सा रेशियो का, देखो classification ratio में कुछ अलग-अलग टाइप्स के रेशियोज हैं, फिर उसके भी सब कैटेगरीज हैं, राइट। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो आता है हमारा, वो आएगा हमारा profitability ratio, राइट। क्या होगा, profitability ratio. इस रेशियो से हमें ये पता चलता है कि जो बिजनेस है उसकी प्रॉफिट अर्न करने की कैपेसिटी क्या है, ठीक है। प्रॉफिट का मतलब प्रॉफिट अर्न करना, एबिलिटी का मतलब उसकी ताकत क्या है। कहते हैं ना कि किसी पर्सन की औकात क्या है वो है। तो यहाँ पे औकात के बारे में किसकी बात करें कि प्रॉफिट कमाने की उसकी क्या औकात है, तो उसके बारे में हम चेक करेंगे, जिसमें आएगा हमारा profitability ratio. अब इस profitability ratio में ऐसी क्या-क्या चीजें पढ़ेंगे जिससे हमें बिजनेस के कमाने की औकात के बारे में पता चलेगा कि वो बिजनेस कितना अर्निंग कर रहा है, या उसके फ्यूचर में हम उससे अंदाजा लगा पाएंगे ना कि भाई ये अर्निंग कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। तो इसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे मैं छोटा सा एक चार्ट लाइन किसके यहाँ पे लिख देता हूँ। सबसे पहले हम इसके अंदर पढ़ेंगे जीपी रेशियो। जीपी रेशियो का मतलब है ग्रॉस प्रॉफिट। क्या ना मतलब इसका, ग्रॉस प्रॉफिट। सबसे पहले इसके अंदर हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो, ओके। उसके बाद हमारा दूसरा होगा इसके अंदर, वो हम पढ़ेंगे नेट प्रॉफिट रेशियो। क्या होगा, नेट प्रॉफिट रेशियो, जिसको हम कभी-कभी एनपी भी बोलते हैं, ठीक है। तीसरा हमारा होगा इसके अंदर ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो, ठीक है। और इसके अंदर ही चौथा हमारा होगा ऑपरेटिंग रेशियो। तो इस तरह से हम टोटल चार रेशियो के बारे में पढ़ने वाले हैं। प्रॉफिटेबिलिटी में टोटल चार रेशियो के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब देखो, कोई भी बिजनेस कितना प्रॉफिट अर्न कर रही है, कि उसकी औकात क्या है, ये इस औकात के बारे में हमें कैसे पता चलता है, उसके कमाने की। कमाने का मतलब बिजनेस का एक ही जरिया होता है, वो होता है सेल्स, राइट। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये चारों की कंपैरिजन हम कहीं ना कहीं सेल्स से करने वाले हैं, राइट। तो ये बताने का सिर्फ एक ही मकसद, ताकि आपको एक रफ आइडिया लग जाए कि हम क्या-क्या चीजें देखने वाले हैं, ओके। तो हम सेल्स को लेके कंपेयर करेंगे और हम पता करेंगे कि हमारा profitability ratio क्या है। उसके बाद बात करते हैं हमारा दूसरा रेशियो। तो दूसरा रेशियो है हमारा liquidity ratio. क्या है, liquidity ratio.
दूसरा रेशियो है लिक्विडिटी। तो लिक्विडिटी का मतलब होता है कि जो भी हमारी चीजें हैं शॉर्ट टर्म, यानी liquidity ratio में हमें ये देखना होता है कि बिजनेस की शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी कैसी है। अब सवाल ये है सर ये शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी क्या है, क्योंकि हमारे बिजनेस में कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनको हमें टाइमली बेसिस पे कंटिन्यूसली पेमेंट करना जरूरी होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनसे हम पेमेंट रिसीव भी करते हैं on a timely basis short term के लिए, जैसे डेटर्स और क्रेडिटर्स, राइट। तो ऐसे लोगों से हमें शॉर्ट टर्म के लिए रिसीव करना था। कभी-कभी हमें किसी से मान लो कम टाइम के लिए पैसे चाहिए तो वो चेक करेगा ना भाई तो जल्दी पे कर पाएगा कि नहीं पे कर पाएगा, तो वहां पे हम चेक करते हैं liquidity ratio. तो liquidity ratio चेक करने से पता चलता है कि बिजनेस की शॉर्ट टर्म पेमेंट कैपेसिटी कितनी है, कि वो शॉर्ट टाइम में कितना पेमेंट कर सकता है, कितने जल्दी जल्दी पेमेंट कर सकता है, उसके बारे में हमें यहाँ पर आइडिया लगता है। ओके, तो अब यहाँ पे चेक करते हैं कि शॉर्ट टर्म ये मतलब कि जो हमारा liquidity ratio, इसके अंदर हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो liquidity ratio के अंदर दो रेशियोज के बारे में पढ़ेंगे। एक होगा हमारा करंट रेशियो, क्या होगा हमारा, एक होगा हमारा करंट रेशियो और एक होगा हमारा liquid ratio. ठीक है, तो इस तरह से दो रेशियो के बारे में हम पढ़ेंगे, कहाँ पे, liquidity ratio के बारे में। ओके, तो अब मैं आगे बढ़ूं उससे पहले एक चीज मैं आपको बोलना चाहूंगा कि अगर आप लोग ये चैप्टर पढ़ रहे हो तो इस चैप्टर से पहले मेरा सजेशन ये है कि कंपनी का जो final account है, जो इसके पहले वाला मेरा वीडियो है, वो जरूर देखना, क्योंकि अगर आप लोग एक बार कंपनी final account देखोगे तो वहां पे आपको profit and loss plus balance sheet के फॉर्मेट के बारे में जानकारी मिल जाएगी, राइट। जो भी इंफॉर्मेशन है वहां पे मिल जाएगा। बेनिफिट क्या है कि आपको अगर प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट का फॉर्मेट पता होगा तो यहाँ पे बहुत सारे फॉर्मूलाज तो आपको डायरेक्टली याद हो जाएंगे जब आपको वो फॉर्मेट पता होगा तब। ठीक है, तो वो वीडियो जरूर देखना ताकि मैं आपको आगे अगर आगे वीडियोस में जब ये सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगा तो वहां पे आपको प्रॉपरली आइडिया लगता रहे कि कौन-कौन सी चीजें हैं वहां पे। ठीक है, ओके, तो ये आपका एक होमवर्क है, इसको जरूर करना। उसके बाद बात करते हैं हम थर्ड की। अब थर्ड में हमारा है solvency ratio. ठीक है, थर्ड हमारा क्या है, solvency ratio. अभी solvency ratio क्या है तो वो समझो। liquidity ratio में हम बात करते हैं शॉर्ट टर्म की, किसकी बात करते हैं हम, शॉर्ट टर्म की। लेकिन जहां पे हम solvency ratio की बात करते हैं तो बेसिकली ये बात करता है लॉन्ग टर्म की। ठीक है, ये लॉन्ग टर्म रेशियोज की बात करता है, यानी कि जब हम लॉन्ग टर्म के लिए पेमेंट करना होगा, यानी ऐसे भी कुछ जगह होती हैं जहां से हमने लॉन्ग टर्म के लिए पैसे लिए हैं, या कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनको ये जानने में इंटरेस्ट होता है कि भाई हमारा लॉन्ग टर्म सिचुएशन कैसा है, कि अगर वो हमें पैसे देते हैं, ठीक है, तो हम उनका टाइमली पेमेंट कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। तो ये बेसिकली लॉन्ग टर्म के बारे में बात करता है, यानी बिजनेस की इकोनॉमिक हेल्थ की बात करता है कि बिजनेस का इकोनॉमिक हेल्थ कैसा होगा, वो भी कब, लॉन्ग टर्म में। क्यों लॉन्ग टर्म में? क्योंकि लॉन्ग टर्म में कुछ लोगों को हमें कंटिन्यूअसली पेमेंट करना पड़ता है, राइट। अब ये क्वेश्चन अराइज होता है कि इसमें हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, तो देखते हैं इसमें कौन-कौन से रेशियोज आएंगे। सबसे पहले इसमें आएगा डेट टू इक्विटी रेशियो। क्या आएगा? डेट टू इक्विटी रेशियो, ये होगा इसके अंदर हमारा पहला रेशियो। फिर बात करते हैं दूसरी रेशियो की, तो इसके अंदर जो दूसरा रेशियो होगा वो हमारा होगा total asset to debt ratio, ये होगा हमारा दूसरा रेशियो इसके अंदर, ठीक है। बात करते हैं थर्ड रेशियो की, तो हमारा थर्ड रेशियो जो इसके अंदर होगा वो होगा प्रोप्राइटरी रेशियो। क्या होगा? प्रोप्राइटरी रेशियो, ठीक है। ये हो गया हमारा थर्ड रेशियो। अब बात करते हैं हम फोर्थ रेशियो की, तो फोर्थ रेशियो में हम चेक करने वाले हैं इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, यानी इस तरह से टोटल हम चार रेशियो के बारे में पढ़ने वाले हैं, राइट। अब बात करते हैं हमारे लास्ट और फाइनल रेशियो की, तो ये है हमारा efficiency ratio. क्या है ये हमारा efficiency ratio, यानी इसमें ये पता चलेगा कि जो हमारा मैनेजमेंट है वो कितना एफिशिएंट है, हमारी चीजों को यूटिलाइज कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा। यानी कि being a customer, right, being a investor, तुम्हें ये जानने की इच्छा होगी कि भाई जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तुम वो तुम्हारा प्रॉपरली यूटिलाइज कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे। तो वो हम कैसे चेक कर सकते हैं? जब उन एफिशिएंट होंगे तभी। तो एफिशिएंसी हम उनकी कैसे चेक कर सकते हैं? तो सबसे पहला इसके अंदर जो पॉइंट आता है वो है स्टॉक टर्नओवर। पहला पॉइंट क्या आता है? स्टॉक टर्नओवर। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ स्टॉक टर्नओवर, राइट। तो यहाँ पे रेशियो नहीं आएगा क्योंकि जहां जहां पे भी टर्नओवर लगे वो कभी रेशियोज में नहीं होंगे, ओके। तो ये हो जाएगा हमारा स्टॉक टर्नओवर। फिर सेकंड हो जाएगा हमारा वर्किंग कैपिटल टर्नओवर, क्योंकि हम जज कैसे करेंगे किसी भी कंपनी की एफिशिएंसी को, जज कैसे करेंगे कि बंदा अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, हमारे पैसे सही से यूटिलाइज कर रहे, कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो बेसिकली हम सेल्स पे चेक करेंगे, नहीं टर्नओवर के बेसिस पे चेक करते हैं। तो इसी वजह से यहाँ पे टर्नओवर टर्नओवर लग रहा है, ओके। तो ये पहला क्या होगा हमारा स्टॉक टर्नओवर, दूसरा क्या होगा हमारा वर्किंग कैपिटल टर्नओवर, और जो हमारा तीसरा होगा वो होगा हमारा डेटर टर्नओवर, राइट। तीसरा क्या होगा डेटर टर्नओवर, और जो चौथा होगा वो होगा हमारा क्रेडिटर टर्नओवर, राइट। तो इस तरह से हम टोटल इतने रेशियोज पढ़ने वाले हैं। घबराने की कोई जरूरत नहीं है। ये सिर्फ चार्ट मैंने इसलिए बना के बताया ताकि एक आपको एक आइडिया रहे, इसको नोटबुक में एक जगह बना लेना, ठीक है, क्योंकि सारी फॉर्मूला सारे चार्ट्स अगर एक जगह होंगे तो आपको रिवीजन करने में आसानी होगी, ठीक है। तो मेरा सजेशन यही है कि अच्छे से एक पेज में साइड में मतलब पाँच से छह पेज का कट बना लो और उस पाँच से छह पेज में से पहले पेज में ये बना लेना, राइट। फिर उसके बाद जैसे जैसे हम फॉर्मूला स्टार्ट करेंगे, जैसे हमारा पहला फॉर्मूला हम स्टार्ट करेंगे जीपी रेशियो से, तो वहां पे ये काम आएगा आपको, ठीक है। तो उसके बाद हम सेकंड स्टार्ट करेंगे एनपी रेशियो, फिर थर्ड स्टार्ट करेंगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो। तो इस तरह से करके हम total one by one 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 by one by complete करते जाएंगे, समझ में आया, ठीक है। तो इस तरह से इतने रेशियोज के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। I hope कि आपको ये बेसिक इन्फॉर्मेशन समझ में आएगा और अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें, और यहाँ पे इस चैप्टर के मैं डिटेल वन बाय वन करके एक्सप्लेन करूंगा, तो वीडियोस को जरूर देखा करें, पूरा देखें, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें, ठीक है। और आप सभी को thank you so much to all of you हम मेरा वीडियोस कंटिन्यू देखने के लिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करने के लिए। और अगर आपने शेयर नहीं किया है तो भी थैंक यू सो मच, और किया है तब तो बहुत बहुत थैंक यू। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। और इसी तरह से हंसते रहे, मुस्कुराते रहे और आगे बढ़ते रहे। मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, ठीक है। Thank you so much to all of you, have a good day.